Hello everyone, very good afternoon to all of you. कैसे हो सभी लोग? मैं शाकिर हुसैन स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अड्डा परिवार में। और जैसा कि आप सभी का डिमांड था कि सर कंप्यूटर होना चाहिए, कंप्यूटर होना चाहिए, तो फटाफट से अड्डा ने कंप्यूटर का भी इंतजाम आपके लिए कर दिया है। और यकीन मानो कंप्यूटर हम लोग इस तरह से पढ़ेंगे कि शायद इससे पहले आपने इस तरह से कंप्यूटर पढ़ा होगा, है ना। तो हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छे से समझेंगे। जैसे अभी मैंने थोड़ी देर पहले भी आपसे जब हमारी बात हो रही थी तो मैंने आपको बताया था कि बेशक हम लोग एमसीक्यूज करेंगे यहाँ यूट्यूब पर, लेकिन हर एमसीक्यूज में जो कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है उस कॉन्सेप्ट पर ज़रूर से हम लोग चर्चा करेंगे, ताकि उससे रिलेटेड अगर नया क्वेश्चन आता है, जो भी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आता है, वो आप उसका आसानी से आंसर कर सको। Very good afternoon Faraz, Vedansh, Priyanka, Sheikh, Raunak, Tamanna, very good afternoon to all of you, Riya, चलिए Ali. So are you guys ready to join this session? Are you guys ready to start this session? एक बार मुझे कमेंट करके पॉजिटिवली बता देंगे। और एक चीज याद रखना, मेरे सेशन में एनर्जी डाउन नहीं होनी चाहिए। मैं बहुत पोलाइटली पढ़ाता हूँ, बहुत प्यार से पढ़ाऊंगा, आप जितनी बार पूछोगे मैं उतनी बार बताऊंगा, लेकिन एनर्जी के साथ, है ना। एनर्जी बिल्कुल भी सेशन में डाउन नहीं होना चाहिए, ये सभी लोग याद रखना, राइट। मैं एकदम भला चंगा हूं, मस्त हूं, सब बढ़िया चल रहा है, राइट। चलिए भाई, तो एक बार फटाफट से ऐसे थम्स अप करके मुझे बता देना सभी लोग कि हाँ सर सेशन को अब स्टार्ट किया जाए, हम सभी लोग तैयार हैं इस सेशन के लिए, इसका बेसब्री से इंतजार था हमें, राइट। चलिए भाई साहब, okay, very good very good very good. तो सभी लोग तैयार हैं। वालेकुम अस्सलाम अली। चलिए भाई, तो सबसे पहले देखो, वेलकम मैंने आपको कर ही लिया, राइट। कुछ सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं कि सिलेबस किस तरह से हमारे पास है और उन सिलेबस को किस तरह से हम लोग कवर करने वाले हैं। तो सिलेबस आपको जरूर से पता होना चाहिए। चलिए, एक्साइटेड है बच्चे, सिलेबस आपको जरूर से पता होना चाहिए। तो सिलेबस क्या है कंप्यूटर का हमारे पास? fundamental Of computers, ठीक है। अभी fundamental Of computers यहाँ पर दे तो दिया, लेकिन fundamental Of computers में काफी सारी चीजें आती हैं, लाइक कंप्यूटर का एवोल्यूशन कैसे हुआ, है ना, कंप्यूटर के जनरेशंस क्या क्या थे, कंप्यूटर के क्लासिफिकेशंस क्या क्या थे, किन किन कैटेगरीज में कंप्यूटर को बांटा गया। तो ये सारी चीजें फंडामेंटल्स में ही आ जाएंगी, जहां पर आपको कुछ बेसिक चीजों का जानना बहुत जरूरी रहता है, ठीक है। अच्छा, ये जो सिलेबस है हमारे पास, ये अनऑर्गेनाइज्ड सिलेबस है, लेकिन हम लोग जो पढ़ेंगे वो ऑर्गेनाइज्ड वे में पढ़ेंगे। उसके बाद आपको दिया है कंप्यूटर एब्रीविएशंस, राइट, जो आपको आ, पूछता है ना कि भाई सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होगा, सीपीयू स्टैंड्स फॉर, ये सारी चीजें। कंप्यूटर शॉर्टकट कीज, बहुत क्वेश्चन बनते हैं, चाहे आप विंडोज से क्वेश्चन ले लो या फिर आप एमएस ऑफिस से क्वेश्चन ले लो। एमएस ऑफिस में भी आपका एमएस वर्ड, पावर पॉइंट और एक्सेल से बहुत ज्यादा क्वेश्चन बनता है। एंड विंडोज के शॉर्टकट कीज भी हम लोग चर्चा करेंगे और आपको नई चीजें सीखने को मिलेगी, भाई किस तरह से शॉर्टकट कीज से हम अपने काम को आसान कर सकते हैं।
माइक्रोसॉफ्ट विंडोज की बात करेंगे कि जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज है उस विंडोज में क्या क्या फीचर्स होते हैं, किस तरह से हम अपने काम को बहुत क्विकली कर सकते हैं, क्या क्या फीचर्स माइक्रोसॉफ्ट द्वारा दिया गया है हमारे विंडोज में, और लेटेस्ट अभी कौन सा है एक बार कमेंट करके सभी लोग बताएंगे, लेटेस्ट कौन सा है। हाथ से आपकी डिमांड हो गई, चलिए बहुत अच्छी बात है। चलिए बेटा, अभी जो नया आपका लॉन्च हुआ है ना, नया जो सिलेबस आया है उसमें कंप्यूटर है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर में ये चीजें हम लोग कवर करने वाले हैं, MS Word, MS PowerPoint, Excel, Access, Outlook. हाँ, ये ध्यान रखना, ये बहुत बड़ा टॉपिक होता है, इसमें बहुत सारी चीजें पढ़ने के लिए नहीं है, तो यहां पर आपको एक्सपर्ट की जरूरत पड़ती है कि भाई एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या आपके लिए जरूरी है, कितना पढ़ें कि आपका एग्जाम में क्वेश्चन ना छूटे, तो उसके लिए मैं हूं यहां पर, अदरवाइज ना इसमें सालों लगते हैं, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना। टाइप्स ऑफ कंप्यूटर की हमने बात की, जैसे हमने बात किया ना, ये ये जो अलग से दिया है टाइप्स ऑफ कंप्यूटर, इसको एक्चुअली फंडामेंटल में ही देना चाहिए था। तो टाइप्स ऑफ कंप्यूटर मतलब क्लासिफिकेशन का ही पार्ट है कि कितने तरह से कंप्यूटर है हमारे पास, कितने कैटेगरी में उसको बांटा गया है। स्टोरेज डिवाइसेस की बात करेंगे, यानी कि मेमोरी की बात करेंगे, प्राइमरी मेमोरी होगा, इंटरनल प्रोसेसर मेमोरी होगा, सेकेंडरी मेमोरी होगा, उसके अंदर हार्ड डिस्क होगा, एसएसडी होगा, रैम होगा, रोम होगा, ठीक है, इन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे, सीडी होगा। हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के बारे में बात करेंगे। अच्छा, ये सारी चीजें हार्डवेयर के अंदर ही आ जाएंगी, है ना, तो हम लोग उसी तरह से सिलेबस को डिजाइन करेंगे। इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस की बात होगी। इंटरनेट जब हम लोग यूज करते हैं तो इंटरनेट पे क्या क्या चीजें यूज करते हैं, वेब पेज क्या होता है, हाइपरलिंक क्या होता है, किस तरह से ब्राउजर से सर्वर के बीच में कनेक्शंस होता है, कैसे आप रिक्वेस्ट भेजते हो, कैसे आपको रिप्लाई आता है, तो उन सारी चीजों पे बात होगी। कंप्यूटर नेटवर्क्स की बात होगी, है ना, उसके बाद वेब ब्राउजर की बात होगी, इंटरनेट के साथ ही हम लोग वेब ब्राउजर भी करेंगे। कंप्यूटर वायरसेस की बात होगी, जो मालवेयर्स हैं, जो वायरसेस मार्केट में अवेलेबल है, जो आपके सिस्टम पे अटैक करता है, आपके सिस्टम से डेटा चुराता है, आपके सिस्टम को आ, को नुकसान पहुंचाता है, आपकी प्राइवेसी के लिए खतरा है, तो उन सारी चीजों के बारे में बात होगी। And most important computer related कुछ टर्म्स होंगे, ठीक है, कंप्यूटर रिलेटेड कुछ टर्म्स होंगे जो अभी रिसेंट चल रहा है कि भाई क्या क्या चीजें, नई चीजें लॉन्च हुई हैं, जैसे वेब 3.0 वो सब क्या है, तो इन सब चीजों के बारे में भी हम लोग थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे। तो ये आपका एक डिटेल सिलेबस था। अब इसके अंदर हम लोग उसी तरह से अपने सिलेबस को डिजाइन करेंगे कि क्या क्या चीजें आपको पढ़नी है और कितना आपको करना है, जिससे आपका एग्जाम बहुत अच्छे से क्वालिफाई हो जाए एंड जो आपके मार्क्स हैं 20 आउट ऑफ 20 आपको आ जाए, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर है? अगर एक बार तो मुझे फटाफट से कमेंट करके बता देंगे, सो that हम लोग पहले पहले अपने क्वेश्चन की तरफ आएंगे, राइट, पहले क्वेश्चन की तरफ आएंगे and everyone has to answer first and then I will explain this, right. हर किसी को पहले एक बार क्वेश्चन का आंसर करना है, उसके बाद मैं आपको इसके पीछे की हिस्ट्री बताऊंगा क्या है, जिसमें कॉन्सेप्चुअल होगा उसको मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगा, राइट। तो आज से हमारा स्टार्ट हो चुका है fundamentals, fundamentals of computer, right. चलिए भाई, तो एक बार कमेंट करके सभी लोग तैयार हो गए हो, एक बार इसका जवाब दे देना।
कमेंट आपका रेगुलर बेसिस पे आते रहना चाहिए, कमेंट आएगा तो मुझे पता चलेगा कि आप तक मेरी बात पहुंच रही है, आप समझ रहे हो चीजों को। चलिए, how many, in how many generations of computer is classified, पूछा जा रहा है कि भाई कंप्यूटर को कितने जनरेशन में बांटा गया, ठीक है। तो कंप्यूटर को कितने जनरेशन में बांटा गया, तो यहां पर जो इसका आंसर है वो कंप्यूटर को पांच जनरेशन में बांटा गया है, ठीक। अब वॉल्यूम थोड़ा कम जा रहा है, एक बार अपने सिस्टम का वॉल्यूम देख लेना आप, क्योंकि मैं तो यहाँ से चीख रहा हूँ और माइक भी सही लगा हुआ है आई थिंक, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मुझे सही दिखाई दे रहा है, यहाँ जो फ्रीक्वेंसी है वो सही दिखाई दे रहा है। देखो यहां पर पूछा जा रहा है ना कि कंप्यूटर को कितने जनरेशन में बांटा गया है, है ना, और आप अभी मुझे क्या बता रहे हो कि प्रोसेसर का seventh generation, tenth generation, eleventh generation, that is different, that is generation of processor, ठीक है। लेकिन अगर हम एक कंप्यूटर की बात करते हैं तो टोटल कंप्यूटर को जो बांटा गया है वो पांच जनरेशन में बांटा गया है। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या इन फ्यूचर जब हम और आगे बढ़ेंगे, टेक्नोलॉजी और ज्यादा बढ़ेगी, तो क्या पांच जनरेशन से छह जनरेशन हो सकता है या सात जनरेशन हो सकता है, जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे? Okay, let me just check this. चलिए मैंने माइक भी ऊपर कर लिया। हाँ जी बताएंगे, अगर अभी कंप्यूटर का पांच जनरेशन है तो क्या हम लोग क्रॉस क्वेश्चन भी करते जाएंगे, राइट, सो that हम लोग कॉन्सेप्ट पर भी बात कर सकें। बेटा कॉन्सेप्ट मैंने क्या बताया अभी, अभी मेरा काम क्या था, अभी मैं इस पे पांच टिक करता और निकल जाता नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, लेकिन अब मैं क्या बता रहा हूँ, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, है ना। तो जो भी, हाँ वॉइस क्लियर बेटा, एक बार आप रिफ्रेश कर लो जिनको भी वॉइस क्लियर नहीं आ रही, ठीक है। तो मैंने पूछा कि कंप्यूटर का अभी इस टेक्नोलॉजी में पांच जनरेशन है, तो क्या इन फ्यूचर कंप्यूटर का और जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ेगी तो क्या छह जनरेशन, सात जनरेशन, आठ जनरेशन, नौ जनरेशन, दस जनरेशन हो सकता है? Is it possible, yes और नो? तो सभी लोग आंसर कर रहे हैं yes, and the answer is big no, ठीक है, and the answer is big no. Computer का मैक्सिमम जो जनरेशन है वो पांच जनरेशन है, ठीक है, क्योंकि जो हमारा फिफ्थ जनरेशन है, ये, ये जो लास्ट जनरेशन है, फिफ्थ जनरेशन है, दैट इज एआई, ठीक है। AI means artificial intelligence, artificial intelligence, ठीक है। अभी ना क्वेश्चन शायद हम लोग कम करेंगे, लेकिन उसके पीछे का कॉन्सेप्ट भी जानेंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है? देखो सबसे पहले आर्टिफिशियल मतलब जो बनाया गया है इंसानों द्वारा, ये भगवान द्वारा दी गई चीजें नहीं है। जैसे भगवान का बेस्ट क्रिएशन क्या है, ईश्वर का बेस्ट क्रिएशन क्या है, ह्यूमन बीइंग, इंसान, है ना। क्यों? क्योंकि हम लोग सोच सकते हैं, समझ सकते हैं, डिसीजन ले सकते हैं। उसी तरह से एक ह्यूमन बीइंग जैसा सिस्टम हो, एक ह्यूमन बीइंग जैसा आपके पास कंप्यूटर हो, जैसे रोबोट्स देखते हो ना आप, शीरी देखते हो आप, एलेक्सा देखते हो, एलेक्सा ये प्ले कर दो, एलेक्सा ये कर दो, एलेक्सा वो चीज कर देती है। तो ये किस पे काम करता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे। अभी आपने चैट जीपीटी का काफी नाम सुना होगा, है ना, चैट जीपीटी का, चैटबॉट का बहुत नाम सुना होगा। ये क्या है? ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। इसका मतलब एक वैसा डिवाइस, एक वैसा मशीन जो बिल्कुल ह्यूमन बीइंग की तरह काम करे। तो जब भगवान ने इंसान को ही सबसे ऊपर रखा, राइट, भगवान ने इंसान को सबसे ऊपर रखा और इंसानों ने दूसरा इंसान क्रिएट कर लिया। क्रिएट करने का मतलब इंसानों ने एक ऐसा मशीन बना लिया जो उसी की तरह सोचे, तो उसके आगे कुछ बन ही नहीं सकता। अब इंसान भगवान तो क्रिएट नहीं कर सकता, है ना, भगवान की मूर्त बना सकता है, लेकिन भगवान क्रिएट तो नहीं कर सकता जो उसका सारा काम कर दे। तो समझ में आया? तो फिफ्थ जनरेशन से आगे कोई जनरेशन हो ही नहीं सकता। तो maximum generation of the computer is fifth generation, ठीक है। बिजबी आपका इसका है ना, सैमसंग का है, ठीक है, समझ में आ गया। तो छह जन, पांच जनरेशन कैसे होगा आपको पता होना चाहिए कि पांच जनरेशन ही क्यों होगा। अब जो प्रोसेसर का जनरेशन अलग अलग आता है, टेन जनरेशन, तो वो उसमें चेंजेस आते हैं, उस पर लगातार कंपनी काम करती रहती है, तो वो उसका जनरेशन है। थोड़ा चेंज हुआ, एक नया जनरेशन मार्केट में आ गया। अच्छा, जनरेशन मार्केट में आने से फायदा क्या होता है? लोगों को लगता है नई चीज आ रही है। आपने इस चीज को फो, फोकस किया होगा, आईफोन जब भी लॉन्च होता है, जैसे 14 है अभी 15 आ जाएगा, तो जो 14 यूज करने वाले होते हैं ना वो 15 खरीद लेते हैं। तो इससे क्या होता है, नई चीजों को लोगों को यूज करने में ज्यादा मजा आता है, ठीक है। चलिए, which of the following is not a characteristics of a computer? Computer के इनमें से कौन से जो है भाई साहब गुण नहीं है? कंप्यूटर के इनमें से कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि कंप्यूटर के इसमें से गुण नहीं है। कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब क्या हो गया कि आप कंप्यूटर को किन चीजों के बेसिस पर, किन बुनियाद पर आप उसको वैल्यू दोगे, है ना। आज एक इंसान के कंपैरिजन में कंप्यूटर ज्यादा काम कर सकता है, बिना थके हुए काम कर सकता है, तो उसके कुछ प्रॉपर्टीज होंगे, कुछ गुण होंगे। तो इसमें से कौन सा है जो कंप्यूटर का गुण नहीं है, बेसिक गुण नहीं है? फटाफट से आंसर is D. D हमारे पास आ रहा है, that is IQ, ठीक है। देखो कंप्यूटर को हम लोग क्यों यूज करते हैं, देखते हो ना, प्रोसेसर का स्पीड ज्यादा होना चाहिए भाई, टेंथ जनरेशन होना चाहिए, आई सेवन होना चाहिए, तो वो क्या है, स्पीड है, उसकी क्लॉक स्पीड क्या होगी, एक्यूरेसी, राइट। कंप्यूटर को क्यों यूज करें? ताकि कंप्यूटर एक्यूरेट काम करके आपको दे, कोई एरर वहां से एरर वहां से प्रोड्यूस ना करे। जो भी आप काम कर रहे हो वो कंप्यूटर क्या दे आपको, परफेक्टली करके दे। ह्यूमन बीइंग क्या करते हैं, हम कुछ काम करते हैं तो एरर हो जाता है। जैसे मैं यहाँ लिखूंगा तो हो सकता है स्पेलिंग मिस्टेक हो जाए, राइट, या मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो कुछ मैंने गलत लिख दिया, मैं बोल सही रहा हूँ, बोल गलत लिख दिया, लेकिन कंप्यूटर ऐसा चीज नहीं करता। स्टोरेज, हम लोग बहुत मात्रा में क्या करते हैं, स्टोर करके रखते हैं अपने डेटा को ताकि इन फ्यूचर यूज यूज कर सके। हार्ड डिस्क आ गया, एसएसडी आ गया, लेकिन आईक्यू जो है वो आईक्यू एक इंसानी फितरत है, ठीक है। आईक्यू जो है वो इंसानों की फितरत है, वो कंप्यूटर की फितरत नहीं है। क्लियर हो गया? क्लियर, यहां तक क्लियर सभी को एक बार कमेंट करके बता दो।
नहीं है ना बेटा, इसमें पूछ रहा है इज नॉट अ कैरेक्टरिस्टिक्स, तो आईक्यू एक ऑप्शन तो आपको देगा ना कि तीन उसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, एक कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, that is odd one out, that is IQ. तो आईक्यू नहीं होगा, है ना। एग्जैक्टली आईक्यू किसमें होती है, ह्यूमन बीइंग में होती है। तो कंप्यूटर का पूछ रहा था, इसका मतलब कंप्यूटर के लिए वो वैलिड नहीं है, राइट। चलो now next question is which electronic components, हम लोग जो यहाँ पर क्वेश्चन कर रहे हैं वो धीरे धीरे स्लोली स्लोली क्या कर रहे हैं, जनरेशन वाइज बढ़ेंगे। उस जनरेशन से जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उसके पीछे की हिस्ट्री क्या है, वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे, राइट। तो विच इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट, जहाँ पर भी कंपोनेंट की बात हो रहा है वहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं हम, हार्डवेयर की। जहाँ भी कंपोनेंट की बात कर रहा है वहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, हार्डवेयर की बात कर रहे हैं, याद रखना। Which electronic components are used in first generation computers? First generation computers में कौन सा इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर यूज होता था, ठीक है। 1940s से ही आपका फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर स्टार्ट हो चुका था 1956 तक, ठीक है। अब अभी आप देखते हो, अभी आपने देखा होगा, आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लेते हो तो उसमें ना एक अंदर अगर आप उसको स्क्रू ड्राइवर से खोल के देखोगे, सी लॉक कर दिया जाए, ठीक है, तो जब आप उसको ओपन करके देखोगे ना उसमें एक सर्किट होता है, ठीक है, उसमें एक सर्किट होता है, उसमें कुछ चिप लगे होते हैं, कुछ ट्रांजिस्टर्स होते हैं, उसमें उसमें जो होता है वो इस तरह से कॉपर के वायर से केबलिंग किया जाता है, कॉपर के वायर से, ताकि उसमें करंट का फ्लो किया जा सके, इलेक्ट्रॉन का फ्लो किया जा सके। तो उसी तरह से जो हमारा फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर था ना, तो उस ड्यूरेशन में बहुत बड़ा सिस्टम होता था, बहुत बड़ा कंप्यूटर होता था। तो उस बड़े कंप्यूटर के लिए भी हमें सर्किट की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का फ्लो तो आपको करवाना है, है ना, इलेक्ट्रॉन का फ्लो तो आपको करवाना है, तो उसके लिए एक बड़े सर्किट की जरूरत पड़ती थी। बहुत बड़ा कंप्यूटर, एक रूम के जितना बड़ा कंप्यूटर होता था, तो उस सर्किटरी के लिए ताकि आप करंट का फ्लो कर सको, कौन से कंपोनेंट का यूज होता था, कौन से हार्डवेयर का यूज होता था। And the answer is C lock कर दिया जाए। सभी का आंसर आ रहा है C, that is vacuum tubes. तो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब्स यूज किया जाता था। और मदरबोर्ड क्या होता है, वो सर्किट होता है हमारे सिस्टम में, मदरबोर्ड के अंदर ही वो सारी चीजें अटैच होती है। आपका रैम हो गया, रोम हो गया, सीपीयू हो गया, ये सारी चीजें जितने भी आपके डिवाइसेस होंगे, वो एक जो एक जो पूरा कंप्लीट सर्किट है ना, that circuit is called motherboard, और उसी के अंदर सारी चीजें एसोसिएट होती हैं, राइट। नाउ अब मेरा सवाल आपसे ये है कि ये क्या है, व्हाट इज वैक्यूम ट्यूब, ठीक है, ये वैक्यूम ट्यूब है क्या? हमने क्या बात की, हमने बात की कि भाई जितने भी क्वेश्चन हम करेंगे उसके पीछे की हिस्ट्री देखेंगे, उसके पीछे का कॉन्सेप्ट देखेंगे, सो that आपका क्वेश्चन जो है वो आसानी से समझ में भी आए और उससे दूसरे क्वेश्चन भी बने, ठीक है। तो देखो ये क्या है, हमने बात की ना कि ये एक देखो पूरा क्या ये सर्किट है, ये क्या है, पूरा सर्किट है, ठीक है, ये आपका पूरा सर्किट है। अब जब सर्किट होगा तो सर्किट में कुछ डिवाइसेस होंगे जिसके थ्रू इलेक्ट्रॉन का फ्लो कराया जाएगा, and that device is called, ये सब देख रहे हो, ये छोटा छोटा सा आपको दिखाई दे रहा है, ये छोटा छोटा सा आपको दिखाई दे रहा है पूरे सर्किट में भरा हुआ, ये सब आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरे सर्किट में भरा हुआ, ठीक है, यहाँ देखो पूरे में दिखाई दे रहा है, यही है वैक्यूम ट्यूब। उसी को छोटा करके, उसी को थोड़ा सा अलग करके दिखाया मैंने। ये आपके सामने यहाँ पर वैक्यूम ट्यूब, ठीक है, ये आपके सामने यहाँ पर है वैक्यूम ट्यूब। ऊपर में ना एक बल्ब टाइप का लगा होता है, ठीक है, ऊपर में ना एक बल्ब टाइप का लगा होता है। ये जो होता है इसमें दो चीजें होती हैं, एक होता है कैथोड रे, एक होता है कैथोड रे, ठीक है, और एक होता है एनोड। कैथोड और कैथोड और एनोड, ठीक है, जो क्या होता है इसमें चार्ज करता है और चार्ज करके इलेक्ट्रॉन के फ्लो को करवाता है। तो वैक्यूम ट्यूब का यूज इसीलिए करता था ताकि आपके सर्किट में जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो है वो कंप्लीट बना रहे। अब वैक्यूम ट्यूब से और भी कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। वैक्यूम ट्यूब की जगह पर कभी-कभी आपको वॉल्व्स भी देखने को मिलेगा, तो आप घबराना मत। इसके जो इन्वेंटर थे, इसके जो इन्वेंटर थे वो John Ambrose and Lee de Forest थे, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स आपको नोट डाउन करना है, जब भी आप सेशन लेने बैठो तो आपको सारे पॉइंट्स को नोट डाउन करना है, अपने पेन और कॉपी को लेके बैठना है आपको। ये मैंने उसका हिस्ट्री बताया क्योंकि इससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। John Ambrose and Lee de Forest ने वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार किया था, यानी कि वो उसके इन्वेंटर थे। कब था? 1904 में, ठीक है, ईयर भी लिख लो, 1904 में उसका इन्वेंशन हुआ था। चलो रिया यहाँ बोल रही है लाइक कर दो भाई, तो अभी तक लाइक नहीं किया क्या आप लोगों ने? अच्छा, 49 is watching and only 34 likes are there. ये तो बड़ी नाइंसाफी है भाई, ये तो, ये तो नहीं चलेगा, ये तो नहीं चलेगा ना। फटाफट से एक बार लाइक कर दो अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो। सेशन अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है तो लाइक जरूर से करेंगे, उसमें कंजूसी नहीं, क्योंकि उससे ना हमें मोटिवेशन मिलता है, हम मोटिवेट होते हैं तो हमारा कंटेंट और बेहतर होता है, राइट। चलो, which electronic components are used in second generation computer. तो जहां जहां से क्वेश्चन बनता है, जो जो क्वेश्चन बनता है वो हम लोग यहां पर करेंगे। वेरी गुड प्रियंका, 1904 है ना। Which electronic components are used in second generation computer. तो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर एक कमरे जैसा बड़ा होता था, अब उसके क्या क्या हो गए भाई, इतना बड़ा कंप्यूटर होगा, इतने सारे वैक्यूम ट्यूब्स लगे होंगे, इतने सारे कंपोनेंट्स लगे होंगे, तो उसमें ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत पड़ेगी। अब चीजों को ना कॉमन सेंस से जोड़ना, वैक्यूम ट्यूब की जरूरत पड़ रही थी तो अब उसमें इलेक्ट्रिसिटी क्या होगा, ज्यादा जरूरत पड़ेगा, ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी जाएगा, बड़ा आपका सर्किट है तो क्या होगा, ज्यादा हीट प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, ज्यादा हीट रिलीज करेगा। अभी ज्यादा हीट रिलीज करेगा तो उसको कहीं ना कहीं ठंडा रखने के लिए एसी की जरूरत पड़ेगी, एयर कंडीशनिंग की जरूरत पड़ेगी। तो ये सब ना आप लॉजिकली चीजों को कनेक्ट करना, ठीक है, क्योंकि जब तक आप लॉजिकल नहीं होगे ना तब तक आपका कंपटीशन क्वालिफाई नहीं हो पाएगा, ठीक है। चलो अब सेकेंड जनरेशन में क्या आ रहा है भाई, तो ए आ रहा है हमारे पास आंसर, हमारे पास जो आंसर आ रहा है ए आ रहा है, that is transistor.
ठीक है। तो ट्रांजिस्टर का यूज होने लगा सेकेंड जनरेशन से। कब आ गया था हमारे पास ट्रांजिस्टर? 1947 से हमारे पास ट्रांजिस्टर आ गया था। और ट्रांजिस्टर आने का मतलब ही है कि इसने क्या लेके आया, ये रेवोल्यूशन। जिस तरह से अड्डा क्या लेके आता है आप सभी के लिए, रेवोल्यूशन लेकर आया है ना एजुकेशन के फील्ड में, कि भाई आपको जो भी चीज जरूरत पड़ती है अड्डा आपके सामने वो लाकर दे देता है और बेस्ट लाकर देता है, सो that market में एक रेवोल्यूशन आ जाए, हर बच्चे तक एजुकेशन पहुंच जाए, हर घर तक एजुकेशन पहुंच जाए, है ना। तो उसी तरह से 1947 में जब ट्रांजिस्टर्स आया, ट्रांजिस्टर एक रेवोल्यूशन लेकर आया अपने पास। क्यों? क्योंकि जहां पर हम वैक्यूम ट्यूब यूज कर रहे थे, वो एक तो उसका साइज बड़ा था, ठीक है। अब जो हम ट्रांजिस्टर यूज करने लगे, इस ट्रांजिस्टर की जो कैपेसिटी हो गई, एक ट्रांजिस्टर की कैपेसिटी लगभग 200 वैक्यूम ट्यूब्स, ठीक है। जहां पर हम 200 वैक्यूम ट्यूब यूज कर रहे थे, अब उस 200 वैक्यूम ट्यूब की जगह पे क्या यूज करने लगे, एक ट्रांजिस्टर यूज करने लगे। तो आप सोचो, जो हमारे पास एक कमरे जितना कंप्यूटर था, इतने सारा हीट प्रोड्यूस कर रहा था, कहीं ना कहीं उसका साइज तो छोटा हुआ होगा ना। और आज जो आप मोबाइल यूज करते हो, जो हैंडी हो चुकी है डिवाइसेस, है ना, जो हैंडी हो चुका है, लैपटॉप कैरी करते हो, वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से हो, हो सका है, ट्रांजिस्टर की वजह से। जो डिवाइसेस पोर्टेबल हो गए हैं कि हम एक जगह से दूसरी जगह आसानी से कैरी कर लेते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ ट्रांजिस्टर्स की वजह से, क्योंकि इसने कैपेसिटी को क्या कर दिया, बढ़ा दिया, ठीक है। समझ में आया? 1947, वेरी गुड प्रियंका। इसके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। देखो इस तरह का आपको ट्रांजिस्टर दिखेगा, इस तरह से आपको ट्रांजिस्टर देखने को मिलेगा। कभी कोई इलेक्ट्रॉनिक सर्किट ओपन करके देखना, आपको दिखेगा वहां पे ट्रांजिस्टर लगा हुआ, ठीक है। ट्रांजिस्टर का साइज धीरे धीरे और क्या हो गया, छोटा हो गया। तो इसके जो इन्वेंटर थे कौन थे, Walter H Brattain, John Bardeen and William B Shockley, ठीक है। विलियम बी शॉकली, ये तीन पर्सन ने मिलकर इसका इन्वेंशन किया था, ठीक है। अब एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि भाई ये जो ट्रांजिस्टर है ये किस तरह के मटेरियल से बना हुआ है, ठीक, ये किस तरह के मटेरियल से बना है। जैसे आप कपड़े पहनते हो तो आप बोलते हो ना सर मैंने कॉटन कपड़ा पहना है, तो कपड़े किस चीज के हैं भाई, कॉटन कपड़ा है वो, ठीक है। आपका जो शर्ट है वो कॉटन कपड़ा है। उसी तरह से जो ट्रांजिस्टर, ये जो डिवाइस बना हुआ है, ये किसी ना किसी मटेरियल का बना होगा। तो ये किस मटेरियल से बना होता है, तो ये जो मटेरियल होता है ये सेमीकंडक्टर मटेरियल का बना होता है, जिसमें स्पेशली क्या होता है, germanium and silicon, germanium and silicon का मिलकर ये सेमीकंडक्टर मटेरियल बना होता है, ठीक है। क्लियर है यहां तक? Very good afternoon Princy, late हो गए आप। I am fine Maheep, okay मैं बहुत अच्छा हूं। आप लोग एक बार कमेंट करके मुझे थोड़ी सी एनर्जी दे दो कि आप लोगों को अभी तक सेशन कैसा लग रहा है, समझ में आ रही चीजें, जो मेथड है पढ़ाने का वो समझ में आ रहा है। हमने बात की कि सिर्फ एमसीक्यूज तो नहीं करेंगे, एमसीक्यूज के साथ उसके साथ जो कॉन्सेप्ट है उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे, राइट। और जहां जहां से क्वेश्चन बनता है वहां से करेंगे। आज आपका पहला चैप्टर स्टार्ट हो चुका है फंडामेंटल्स, दो तीन दिन इसका क्लास चलेगा, इसमें जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं विथ उसका कॉन्सेप्ट, है ना। चलो यस सर, सेमीकंडक्टर की शॉर्टेज भी हो गई इंडिया में, क्या बात है, बताइए। Now next, nice sir, okay very good very good. तो एक बार बेटा एक बार लाइक कर दो, because 53 is watching and only 48 likes are there, है ना। Which electronic components are used in third generation computer? तो हमने बात कर ली, अब हम धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं। किस तरफ? एक बहुत बड़ा कंप्यूटर था, अभी क्या हुआ, ट्रांजिस्टर आ गया, तो जो साइज है, वो जो सर्किट का साइज है वो छोटा हो गया, इसका मतलब कंप्यूटर भी क्या हो गया, पहले से छोटा हो गया। वेरी गुड वेरी गुड मही, है ना। चलिए इतना मान लो आप अगर लगातार जुड़े रहते हो सेशन से, चाहे 20 क्वेश्चन आपसे पूछे जाए, चाहे 25 क्वेश्चन आपसे पूछे जाए, आप सभी करके आओगे, उस लेवल का हम लोग पढ़ेंगे, है ना। Which electronic components are used in third generation computer? अब हम लोग किसमें आ गए, थर्ड जनरेशन। थर्ड जनरेशन कब से स्टार्ट हो चुका था हमारा? ये स्टार्ट हो चुका था 1971 के अप्रॉक्स से स्टार्ट हो चुका था, ठीक है, अर्ली 1971 से स्टार्ट हो चुका था। ट्रांजिस्टर सेकेंड जनरेशन में यूज हो चुका, ये तो है नहीं। वैक्यूम ट्यूब फर्स्ट जनरेशन में यूज हो चुका था, ठीक है। थर्ड जनरेशन में जो यूज आ गया हमारे पास आ गया आईसी, ठीक है, इसको शॉर्टकट में बोलते हैं आईसी, जिसको बोला जाता है इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। अब जो प्राइम फोकस होगा, प्राइम फोकस क्या होगा, जो हमारा कंप्यूटर था जो पोर्टेबल नहीं था, जो इतना हीट प्रोड्यूस कर रहा था, उसको कहीं ना कहीं छोटा करना ताकि पोर्टेबिलिटी बन जाए। आज लैपटॉप लेके कैरी कर लेते हो ना, है ना, क्यों? क्योंकि वो पोर्टेबल हो चुका है, है ना, उसमें वो सारी चीजें आपको मिल रही है, लेकिन उसमें जो सर्किट का साइज है, उसमें जो डिवाइसेस का साइज है, वो बहुत छोटा हो चुका है, और लेकिन काम उससे कहीं ज्यादा कर रहा है, ठीक है। तो आईसी में क्या हो गया, अब जहां पर ट्रांजिस्टर आ चुका था, अब मान लो 200 ट्रांजिस्टर यूज हो रहा था या 1000 ट्रांजिस्टर यूज हो रहा था, तो एक आईसी में क्या कर दिया गया, अब एक आईसी की कैपेसिटी हजारों ट्रांजिस्टर के बराबर कर दी गई, ठीक है। एक आईसी की कैपेसिटी हजारों ट्रांजिस्टर के बराबर कर दी गई। जैसे मान लो दो लोग होते हैं ना, कोई एक थोड़ा सा लेजी टाइप का होता है, कम काम करता है, लेकिन दो लोग मिलके जितना काम करते हैं एक बंदा अकेले ही उतना काम कर लेता है, ऐसी चीजें हैं। तो एक आईसी में हजारों ट्रांजिस्टर की क्या हो गई, कैपेसिटी हो गई। तो अब क्या होगा, साइज और छोटा हो जाएगा, ठीक है, साइज क्या हो जाएगा, और छोटा हो जाएगा। और एक चीज याद रखना, टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ती है कॉस्ट इफेक्टिव हो जाती है चीजें, मतलब मार्केट में जो चीजें हैं, मार्केट में जो डिवाइसेस है वो सस्ता होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। फिर हम लोग शौकिया जरूर पैसे बर्बाद करते हैं, आ, मतलब कि हाँ भाई हम ब्रांड यूज करें, that is, but technology बढ़ने से आपका जो चीज होता है वो शॉर्ट हो जाता है। नाउ अब इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। आईसी बोलते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट को, made up of silicon. IC के बारे में पूछा जाता है कि आईसी किसका बना होता है, तो ये भी सेमीकंडक्टर है, लेकिन सेमीकंडक्टर में स्पेसिफिक किसका है, ये ये स्पेसिफिक है सिलिकॉन मटेरियल का, ठीक है।
बेटा लैपटॉप अभी ले लो, टेंथ जनरेशन इलेवेंथ जनरेशन आ गया है, ले लो। वेरी गुड प्रियंका, 1963 से था बच्चा, 63 या 64 से था। अलग ये जो टाइम पीरियड है ना, वो जो टाइम पीरियड है उसका वो आपको ना वेरी कर, वेरी मिलेगा, ठीक है, अलग अलग बुक में इंटरनेट पे वेरी मिलेगा, सबका एक जैसा नहीं मिलता ना। अब यहां पर आपको तीन चीजें दिखाई दे रही हैं, एसएसआई, एमएसआई, एलएसआई। ये क्या है, ठीक है, इस पे थोड़ी देर में अभी चर्चा करते हैं, आ जाते हैं यहाँ पर। इसका जो कंप्यूटेशन टाइम था, मतलब इसका कंप्यूटेशन टाइम का मतलब क्या हो गया कि किसी प्रोसेस के एग्जीक्यूशन का जो टाइम था, ये कितना टाइम लेता था किसी काम को करने के लिए, तो that is nano second. Nano का मतलब होता है ten to the power minus nine, ten to the power minus nine मतलब एक सेकेंड भी नहीं, एक सेकेंड का देख लो कितना भाग हो गया, ठीक है, करोड़ों अरब अरबों भाग। तो ये नैनो सेकेंड में काम करता है, ठीक है। फर्स्ट जनरेशन मिली सेकेंड में करता था, सेकेंड जनरेशन माइक्रो कंप्यूटर में, उसमें मैंने लिखाया नहीं था, आप लोग नोट कर लेना, ये भी क्वेश्चन पूछता है। हाँ जी, CLAT में बिल्कुल आएगा, ठीक है। Keyboards and monitors interfaced operating system, ठीक है, आपका कीबोर्ड जो हम मॉनिटर यूज करते हैं, ठीक है, कीबोर्ड, मॉनिटर और जो हम ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं, जिससे इतनी ज्यादा आसानी हो चुकी है आज हमें इंटरेक्ट करने के लिए, वो ये तीनों चीजें आपके थर्ड जनरेशन में आ चुकी थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सभी को नोट डाउन करना है। जो कीबोर्ड है, मॉनिटर है एंड जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये आपका थर्ड जनरेशन में आ चुका था, मतलब कि 1964 से लेके 71 तक में, 73 तक में आ चुका था, ठीक है, समझ लेना। Invented by Jack Kilby and Robert Noyce. और ये जो आईसी चिप है, ये किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? आईसी चिप की बात कर रहे हैं। ये किसने इन्वेंट किया था? Jack Kilby and Robert Noyce, दो पर्सन थे जिन लोगों ने मिलकर इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज किया, मतलब उसको इन्वेंट किया। अब यहां पर एक टर्म है हमारे पास एसएसआई, स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन, ठीक है, इंटीग्रेशन। एमएसआई मीडियम, ये फुल फॉर्म पूछता है, ध्यान रखना, सभी को नोट करना है, ये फुल फॉर्म पूछता है इसका। And LSI is large scale integration. ये तीन चीजें इसमें आई। स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन मतलब एक आईसी चिप में, अब यूज के अकॉर्डिंग एक आईसी चिप में जो नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर्स हो गए वो मान लो कि हंड्रेड्स में हो गए, ठीक है, मतलब एक आईसी चिप में यूज हो रहा है वहां जहां पर एक आईसी चिप में हंड्रेड नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर्स की कैपेसिटी हो गई। उसी तरह से मीडियम में क्या हो गई, उसको थाउजेंड कर दिया गया, ठीक है, इसको टेन थाउजेंड कर दिया लार्ज स्केल इंटीग्रेशन में, या लाख कर दिया गया। तो नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर्स की कैपेसिटी को क्या कर दिया गया, बढ़ाते चले गए हम लोग। तो यहां से आपको पता चल रहा है स्मॉल मतलब कम रखा गया होगा, मीडियम मतलब बीच में होगा, लार्ज मतलब हाई हाई क्वालिटी में होगा थर्ड जनरेशन में, ठीक है। तो ये तीन चीजें आपके पास आई।
ठीक है, चलिए ये होपफुली आपको यहां तक क्लियर हो चुका होगा। Now the fourth one is which electronic components are used in fourth generation computer. यहाँ पे मैं वही क्वेश्चन करा रहा हूं जो क्वेश्चन रेगुलर बेसिस पे पूछे जाते हैं, लेकिन विथ हिस्ट्री पढ़ा रहा हूं कि इसके पीछे का जो बैकग्राउंड है वो आपको पता होना चाहिए कि भाई क्यों है ना, ये डिवाइस अगर यूज हो रहा है तो इसके, इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, क्यों यूज हो रहा है। ठीक है ना, क्या यूज होने लगा हमारा फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर में, सभी लोग जवाब देंगे फटाफट से, सभी लोग जवाब देंगे क्या यूज होने लगा फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर में। एवरीवन कमेंट कीजिए, comment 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 लगातार आपका आता रहना चाहिए। कमेंट आता रहेगा तो मुझे एनर्जी मिलती रहेगी कि आप तक वो बातें पहुंच रही हैं। ठीक है, वीएलएसआई वेरी गुड। ये जो ये क्या यूज होने लगा, वीएलएसआई। अब जैसे फोर्थ जनरेशन आ गया, इसका मतलब जो नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर्स की कैपेसिटी हो गई एक चिप में, वो चिप में क्या हो गया, अच्छा फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर में क्या हो गया, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। और ये जो वीएलएसआई माइक्रो प्रोसेसर है, मतलब जो फोर्थ जनरेशन में आ गया वो माइक्रो प्रोसेसर आ गया, माइक्रो प्रोसेसर आ गया। ठीक है, तो ये क्वेश्चन अक्सर पूछता है कि फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर में कौन से डिवाइस आया था, तो माइक्रो प्रोसेसर आया था, जो अभी हम लोग यूज करते हैं ना, जैसे आप बोलते हो टेंथ जनरेशन माइक्रो इंटेल का ये है, I seven tenth generation, I seven eleven generation, ये सारी चीजें क्या हो गई, ये उसके जनरेशन हो गए। उसमें जो भी चेंजेस हम करते हैं, जो टेक्नोलॉजी का एडवांसमेंट होता है, उसकी स्पीड बढ़ाते हैं, तो वो एक नए जनरेशन के साथ मार्केट में आ जाता है। सो that जो हमारे यूजर हैं, जो कंपनी के जो यूजर हैं, वो क्या करें, इंटरेक्ट हो उससे कि नई चीजें हम मार्केट से परचेज कर रहे हैं, है ना, पुरानी चीजें कोई भी परचेज नहीं करना चाहता। तो माइक्रो प्रोसेसर आ गया, इसमें जो नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर्स की कैपेसिटी हो गई वो लाखों में, दस लाख में हो गई। ठीक है, लाख दस लाख मिलियंस में हो गई। इसका मतलब वो और क्या हो गया, कॉम्पैक्ट हो गया, और छोटा हो गया। और फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर ही अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। अभी जो घरों में हम लोग यूज करते हैं, जो आपके पास लैपटॉप है वो क्या है, वो फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर ही है। बस अब देखो एलएसआई का हमने देखा था लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, तो वीएलएसआई का क्या हो गया, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। ठीक है, इंटीग्रेशन। तो ये ये फुल फॉर्म भी पूछता है अक्सर। और यूएलएसआई का क्या हो गया, अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। ठीक है, या एक एसएलएसआई भी आता है, एसएलएसआई भी आता है, super large, super large scale integration. ठीक है, Super large scale integration. Hopefully यहां तक सभी को अगर क्लियर है तो एक बार आप मुझे कमेंट करके बता दो, हाँ सर अभी तक बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो चुका है, मजा आ रहा है पढ़ने में। क्योंकि आपको जब तक मजा नहीं आएगा पढ़ने में तब तक मेरे को मजा नहीं आएगा पढ़ाने में। तो वो चीजें, वो जो पॉजिटिव वाइब्स है ना, वो आदान प्रदान होते रहना चाहिए। मतलब आप मुझे बताओगे कि हाँ सर मजा आ रहा है, मैं यहाँ से कंटेंट डिलीवर करूंगा, तो वो जो है ना वो रोटेशन चलते रहना चाहिए। तो भाई एक बार फटाफट से बता दो मजा आ रहा है कि नहीं कर रहा है। हमने मात्र छह क्वेश्चन किए हैं अभी, सिर्फ छह क्वेश्चन किए हैं, लेकिन आप देख रहे होगे कि हर ऑप्शन से रिलेटेड दो क्वेश्चन बनता है और छह का मतलब क्या हो गया, एक तो हम लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं, उसके बाद इसके ऑप्शंस को डिस्कस कर रहे हैं, उसकी हिस्ट्री देख रहे हैं, तो कम से कम अभी तक हम लोगों ने बीस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। वंदे मातरम भाई, वंदे मातरम। चलिए वेरी गुड वेरी गुड, सभी को पसंद आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। नाउ अब देखो क्या था, फोर्थ जनरेशन के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं हम लोग। ये क्या है, फोर्थ जनरेशन के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं क्या है। जो भी हम लोग यूज कर रहे हैं अभी, ठीक है, वो क्या है हमारे पास, fourth generation. Micro processor technology question पूछता ही पूछता है, माइक्रो प्रोसेसर टेक्नोलॉजी, ठीक है बेटा, वो बाद में देखेंगे हम लोग, है ना, टेलीग्राम चैनल। चलिए वीएलएसआई का फुल फॉर्म मैंने लिख दिया यहाँ पर, पहले भी बता दिया, very large scale integration, right. Development of GUIs, ध्यान देना, ये बहुत, ये वाला जो स्लाइड आपके सामने दिखाई दे रहा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जीयूआई का मतलब होता है ग्राफिकल, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, ठीक है, इंटरफेस। देखो आपको ना नाम से चीजों को पकड़ना है, यहाँ पे क्या है, ग्राफिकल है। ग्राफिकल का मतलब कहीं ना कहीं ग्राफ होगा, कहीं ना कहीं आइकन होगा, कहीं ना कहीं इमेज होगा, कहीं ना कहीं वो एक इंटरेक्शन पॉइंट होगा, एक ऐसा इंटरफेस होगा जिससे मैं देख कर समझ जाऊं। जैसे आप लोग थंबनेल देखकर आते हो ना कि भाई थंबनेल में ये कंटेंट है, इसका मतलब आज ये कंटेंट पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम आ चुका था, ऑपरेटिंग सिस्टम ही आपको प्रोवाइड करता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तो जो पहले के कंप्यूटर होते थे उसमें ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं होता था, आपको कमांड के थ्रू चीजें दी जाती थी, मतलब आप कमांड के थ्रू चीजों को एक्सेस करते थे। लेकिन अब क्या हो गया, अब आपका मोबाइल आपके पास है, वहां पे आइकन्स बने होते हैं, चीजों को यूज करना बड़ा आसान हो गया, इंटरफेस बड़ा क्या हो गया, कनेक्टिविटी बहुत आसान हो गया। अब आपको दिखाई दे रहा है कि मैं इस पे क्लिक करूंगा तो क्या ओपन होगा, मुझे गेम खेलना है तो मैं किस पे क्लिक करूंगा तो क्या ओपन होगा। तो जो इंटरेक्शन लेवल है वो काफी क्या हो गया, बढ़ गया। तो वो किसकी वजह से हुआ, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस की वजह से हुआ, है ना। ग्राफिकल यूजर इंटरफेस मतलब यूजर को एक ऐसा इंटरफेस प्रोवाइड कर रहा है जो ग्राफिकली कनेक्टेड है, चीजों को समझ में आ रहा है यूजर को। समझ आ गया, क्लियर।
First micro processor was Intel, ये मिल गया है थोड़ा, वाज इंटेल 4004। जो पहला माइक्रो प्रोसेसर था वो इंटेल 4004 था। जो पहला माइक्रो प्रोसेसर था वो इंटेल 4004 था, जो 1971 में बना था, ठीक है, 1971 में बना था पहला micro processor, that is Intel 404। ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछ सकता है जो हिस्ट्री से रिलेटेड है, वो अलग से मैं आपको बता रहा हूं। टेड हॉफ एंड फेडरिको फ्रेगिन, दो पर्सन थे, Ted Hoff and Federico Faggin were the inventors of microprocessor. Microprocessor को जो बनाने वाले हैं, जो मार्केट में आज माइक्रो प्रोसेसर है, वो उसके जो आ, क्या बोलते हैं आविष्कारक हैं, जो इन्वेंटर हैं, वो कौन थे? फेडरिको फ्रेगिन और टेड हॉफ नामक व्यक्ति थे। अब देखो ये आपको कितना छोटा सा आपको प्रोसेसर दिखाई दे रहा है। आपका जो मदरबोर्ड होता है उसमें आप देखोगे छोटा सा, कभी ओपन करोगे तो छोटा सा ही आपको प्रोसेसर दिखेगा। तो सर्किट क्या हो गया, छोटा हो गया, लेकिन इसकी जो कैपेसिटी है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई, क्योंकि जहां पर एक ट्रांजिस्टर यूज हो रहा था वहां पर इसमें क्या हो गया, अरबों ट्रांजिस्टर्स का, मिलियंस ऑफ ट्रांजिस्टर्स का यूज होने लगा, ठीक है, millions of transistor, millions and billions of transistors का यूज होने लगा, जो कैपेसिटी को क्या कर दिया, बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। इसलिए क्या होता है, बहुत फास्ट होने लगता है अब काम, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर? और ये सारे पॉइंट्स आपको नोट डाउन करने हैं। अगर आप, मैं आगे बढ़ जाता हूं, अगर आप नोट डाउन नहीं कर सकते तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते हो तो दोबारा से वापस से आके वीडियो देखना एंड then आपको नोट डाउन करना है, क्योंकि ये सारे पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इन सारे पॉइंट से क्वेश्चंस बनते हैं, राइट, इन सारे पॉइंट से क्वेश्चंस बनते हैं। Now which electronic components are used in fifth generation computer? अभी फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर की बात कर रहा है तो वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन हो चुका था, that means अब जो है वो क्या हो गया, नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर्स और ज्यादा क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे, उसकी जो कैपेसिटी है और ज्यादा, प्रोसेस क्या हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा। बेटा इसका पीडीएफ मैं सेव कर दूंगा, इसका टेलीग्राम चैनल है ना, एक बार आ, मैं कंफर्म कर लूंगा, अगर इसका टेलीग्राम चैनल है तो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा आपका यूएलएसआई माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। और मैंने बताया ना जो रजिस्टर आया उसने रेवोल्यूशन लेकर आया था, ठीक है, उसी से हमारी जो साइज जो है सर्किट का वो छोटा होना स्टार्ट हो गया था, यूएलएसआई। यहां तक सबको क्लियर? एक बार कमेंट करके बता देंगे। देखो मैं बार बार आपसे इसलिए पूछता हूं कमेंट करके बताने, क्योंकि मुझे पता चलता रहे कि आपको चीजें समझ में आ रही हैं, है ना। मैं किसी भी मोमेंट पर आपको ऐसे ही छोड़ के नहीं जाना चाहता कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो, ठीक है। मैं बहुत फ्रैंकली आपको बता दूं कि अगर आप मुझसे कुछ सवाल करोगे एंड अनफॉर्चुनेटली अगर उसका जवाब मुझे पता नहीं होगा तो मैं आगे से आके बोलूंगा कि भाई इसका जवाब अभी मुझे पता नहीं है, मैं इस पे रिसर्च करूंगा, सर्च करूंगा, नॉलेज लेकर आऊंगा और नेक्स्ट डे आपको वो कॉन्सेप्ट जरूर बताऊंगा, ठीक है। Because as a human being हमें हर कुछ पता नहीं होता ना, तो ये भी चीजें हैं।
Sir please provide your Telegram ID. बेटा मुझे याद नहीं है टेलीग्राम आईडी, तो मैं बाद में देखूंगा, ठीक है। मैं सोशल मीडिया ज़्यादा यूज़ नहीं करता, टेलीग्राम वगैरह। चलिए फिलहाल आ, आ, इसका अड्डा का होगा टेलीग्राम चैनल, आप वहाँ पर ज्वाइन कर लेना, राइट। चलो मस्त है, वेरी गुड वेरी गुड। मतलब बच्चों का जब मज़ा आता है ना तो मुझे बहुत मज़ा आता है पढ़ाने में। चलिए, एनियाक कंप्यूटर बिलोंग्स टू, जो एनियाक कंप्यूटर है वो बिलोंग्स टू, मतलब एनियाक कंप्यूटर कौन से जनरेशन का कंप्यूटर है? बहुत फ्रीक्वेंट क्वेश्चन पूछा जाता है एनियाक से, E N I A C, ENIAC से लगातार आपको किसी भी एग्जाम आप दोगे और अगर जनरेशन का क्वेश्चन पूछ रहा है या तो एनियाक का फुल फॉर्म पूछेगा या पूछेगा कि फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा था, ठीक है, फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा था और एनियाक का फुल फॉर्म, या फिर एनियाक कौन से जनरेशन का था। तो एनियाक जो था वो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर का था, ठीक है। एनियाक जो है वो first electronic electronic digital digital computer, ठीक है, समझ में आ गया। एनियाक जो है फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। कौन से जनरेशन का था? First generation. अब इसका फुल फॉर्म क्या होता है, आगे मैंने क्वेश्चन रखा है, वहां से आपको मिल जाएगा। सभी के लिए बेटा, सभी के लिए, जितने भी लॉ के जितने भी एग्जामिनेशंस हैं, जितने भी एग्जामिनेशंस हैं जहां पे कंप्यूटर को इंट्रोड्यूस किया गया है, ये सभी के लिए, ठीक है ना। Dash is used as a programming language in first generation computer. इनमें से क्या यूज किया जाता है फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में एज अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है, as a programming language. Programming language अभी देखना, लैंग्वेज क्या होता है जिससे हम कम्युनिकेट कर सकते हैं। जैसे मैं क्या कर रहा हूँ अभी हिंदी में आपसे बात कर रहा हूँ या बाइलिंगुअल में आपसे बात कर रहा हूँ, बीच में इंग्लिश यूज कर रहा हूँ, बीच में हिंदी यूज कर रहा हूँ, तो language is a way of communication, ठीक है। लेकिन जहां पर भी प्रोग्रामिंग आ गया, इसका मतलब हम डिजिटली उस लैंग्वेज की बात कर रहे हैं जो हमारे सिस्टम और हमारे बीच एक अंडरस्टैंडिंग बनाएगा, ठीक है, जो हमारे सिस्टम और हमारे बीच एक अंडरस्टैंडिंग बनाएगा किसी सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए, जो हमारा सिस्टम समझेगा उसमें कन्वर्ट करने के लिए। तो पहला मतलब फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में कौन सा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज होता था, तो वो जो यूज था वो मशीन लैंग्वेज यूज होता था, ठीक है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बाइनरी लैंग्वेज। इसी को क्या बोलते हैं, बाइनरी लैंग्वेज, ठीक है। इसी को हम लोग बोलते हैं बाइनरी लैंग्वेज, यानी कि जीरो एंड वन की लैंग्वेज, जीरो एंड वन की लैंग्वेज। जो फर्स्ट जनरेशन था वो मशीन लैंग्वेज था, बाइनरी लैंग्वेज था या जीरो वन की लैंग्वेज था। इसको ऑपरेट कर पाना बहुत मुश्किल, ये आप हम के बस की बात नहीं थी, ठीक है। जिन लोगों ने इसको डेवलप किया था वही इसको ऑपरेट कर सकते थे। कोबोल नहीं बेटा, मशीन लैंग्वेज। जहां पर भी फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर की बात होगी, फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर की जहां पे भी बात होगी, वहां डायरेक्टली आंख बंद करके आपको क्या करना है, मशीन लैंग्वेज करना है। ये जो कोबोल है ये थर्ड जनरेशन कंप्यूटर लैंग्वेज है, ठीक है। कोबोल, फोर्ट्रन, जितने भी लैंग्वेजेस अभी आप यूज करते हैं वो सारे थर्ड जनरेशन से आए। सेकेंड जनरेशन में आपका असेंबली लैंग्वेज आया, ठीक ना।
फोर्ट्रन स्टैंड्स फॉर, ये फोर्ट्रन भी क्या है, ये फोर्ट्रन आपका, ये जो फोर्ट्रन है फर्स्ट जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बन सकते हैं मैं सब आपको बता रहा हूं। First high level language, high level language, ठीक है। और जब हम हाई लेवल लैंग्वेज की बात करते हैं तो ये कब आया था, ये आया था थर्ड जनरेशन में, ठीक है। जब भी हाई लेवल लैंग्वेज की बात करेंगे तो वो कब आया था, थर्ड जनरेशन में आया था। तो फर्स्ट हाई लेवल लैंग्वेज अगर आपसे पूछे कि फर्स्ट हाई लेवल लैंग्वेज कौन सा था, तो that was Fortran. और फोर्ट्रन का फॉर, जो ये होता है फुल फॉर्म होता है that is formula translation. Very good, very good, ठीक है। फॉर्मूला ट्रांसलेशन कहां पर दिखाई दे रहा है आपको, formula translation, this is the right answer, ठीक है। फॉर्मूला ट्रांसलेशन क्लियर है। चलिए very good, very good, very good, मजा आ रहा है आप लोगों को, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। चलिए थोड़ा सा सेशन को शेयर जरूर से कर देना बिकॉज कम बच्चे हैं और नई चीजें इंट्रोड्यूस हुई हैं, तो मैक्सिमम से मैक्सिमम बच्चों तक पहुंचे तो मुझे भी बहुत मजा आएगा, ठीक है। और चलिए next, what was the name of the first computer design by Charles Babbage? Charles Babbage द्वारा डिजाइंड पहला कंप्यूटर कौन सा था? What was the first computer design by Charles Babbage? अच्छा, by the way Charles Babbage को ही क्या बोला जाता है? Father of, father of computer, ठीक है। चार्ल्स बैबेज को ही क्या बोलते हैं हम लोग? फादर ऑफ कंप्यूटर बोलते हैं, ठीक है। तो चार्ल्स बैबेज ने कौन सा अपना पहला डिवाइस बनाया था? एबैकस, एबैकस तो बेटा है क्या ऑप्शन में? एबैकस तो ऑप्शन में ही नहीं है। अबेकस ना कोई कंप्यूटर नहीं था, समझना, अबेकस ना कोई कंप्यूटर नहीं था, अबेकस एक टूल था, ठीक है। कैलकुलेशन, वो लकड़ी का बना हुआ था, तो वो कंप्यूटर के डेफिनेशन को फॉलो ही नहीं करता। वो लकड़ी का बना हुआ था, उसमें ना बीट्स होते थे, स्ट्रिंग्स होते थे, उसमें बीट्स होते थे, दो सेक्शन में रहता था, ठीक है। तो बीट्स को काउंट करके उसमें काउंटिंग की जाती थी। अभी भी, अभी भी अबेकस यूज होता है बेसिक काउंटिंग के लिए बच्चों के लिए, और स्पेशली फॉर ब्लाइंड पीपल जो देख नहीं पाते सही से, तो उनके लिए यूज किया जाता है। So B is the right answer. एक uh, प्रियंका का आंसर आ रहा है हमारे पास एनालिटिकल, ओके, एंड प्राची का आंसर आ रहा है डिफरेंस इंजन, वेरी गुड। तो हमारे पास जो आंसर है वो डिफरेंस इंजन है, ठीक है। डिफरेंस इंजन जो बनाया था 1822 में, 1822 में बनाया था। ये भी किसने बनाया था? चार्ल्स बैबेज ने ही बनाया था, ठीक है। ये भी चार्ल्स बैबेज ने ही बनाया था, ये भी चार्ल्स बैबेज ने ही बनाया था। लेकिन ये क्या हो चुका था? ये फेल हो गया था, ये ना, ये फेल हो गया था, ठीक है। फिर उसके बाद 1837 में इसने बनाया एनालिटिकल, एनालिटिकल इंजन, ठीक है, ये भी किसने बनाया? ये भी चार्ल्स बैबेज ने ही बनाया और यहां से उनको पॉपुलैरिटी मिली और इसी वजह से उनको फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। क्योंकि आज जिस एल्गोरिथम पर हम काम करते हैं ना, आज जिस एल्गोरिथम पर हमारा, जिस मॉडल पे हमारा सिस्टम डिजाइन है कि आप इनपुट देते हो, बीच में प्रोसेसर प्रोसेसिंग करता है एंड then आपको आउटपुट डिवाइस के थ्रू आउटपुट मिलता है, वो कहीं ना कहीं उसका बेस जो है वो चार्ल्स बैबेज ने रख दिया था। हालांकि अभी तक इसमें प्रोग्रामिंग नहीं थी, अभी तक ये क्या था, मैकेनिकल डिवाइसेस था। अभी तक ये जो डिवाइसेस है ये सब क्या थे, ये सारे ये सारे मैकेनिकल थे, ये जो थे ये मैकेनिकल डिवाइसेस थे। अभी तक ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं था। जो कंप्यूटर का डेफिनेशन होता है ना इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, तो अभी तक ये मैकेनिकल थे क्योंकि अभी तक इसमें प्रोग्रामिंग स्टार्ट नहीं हुआ था, समझना। तो अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में बनाया एनालिटिकल इंजन और इसी इसका इस तरह से डिजाइन किया जैसे आज हम लोग कंप्यूटर देखते हैं, इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट, स्टोरेज, इस तरह से, है ना। तो इसी वजह से उनको फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। नाउ मेरा एक सवाल आपसे ये है कि who is known as mother of computer? तो फादर ऑफ कंप्यूटर तो हमें पता चल गया भाई, अठारह सौ छप्पन में नहीं बचा, अठारह सौ सैंतीस में बनाया था, ठीक है, अठारह सौ सैंतीस में आ गया था। अठारह सौ सैंतीस में एनालिटिकल आया था, अठारह सौ बाईस में डिफरेंस आया था, ठीक है। नाउ एक सवाल है, who is known as mother of computer? जल्दी से बताएंगे, मदर ऑफ कंप्यूटर कौन है? मदर ऑफ कंप्यूटर कौन है? Everyone comment, who is known as mother of computer? Lady Ada Augusta, first programmer. Very good Gopi, very good, very nice. तो जो हमारे पास यहां पर है लेडी लवलेस एडा अगस्ता, ठीक है, Lady Lovelace Ada Augusta, she was the first programmer, not only female programmer but she is the first programmer of world, in the world, ठीक है, first programmer of in the world, first programmer, ठीक है। कब किया था? नाइनटीन फोर्टी थ्री में किया था उन्होंने प्रोग्रामिंग, नाइनटीन फोर्टी थ्री में उन्होंने प्रोग्रामिंग किया था, इस वजह से उनको मदर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है, ठीक है, इस वजह से उनको मदर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। वेरी गुड, वेरी गुड। चलो now next, which was the first electronic digital programmable computing device? यहां पे क्या आ गया हमारे पास? प्रोग्रामेबल। इसका मतलब अभी हम किसकी बात कर रहे हैं? अब ये इलेक्ट्रॉनिक तो हो ही गया, इसका मतलब अब जो यहाँ पर है प्रोग्रामिंग भी उसमें चीजें हो रही हैं, राइट। अब उसमें प्रोग्रामिंग का भी कॉन्सेप्ट आ चुका है। First programmer in the world nineteen forty three, very good. Mother of computer, very good, very good, very good Gopi, very good Princy, okay, and Rachip, एंड प्रधुम, शाहिद, सभी का आंसर बिल्कुल सही है, very good. Now which was the first electronic digital programmable computer device? Digital तो है लेकिन यहां पर प्रोग्रामेबल भी आ गया, तो एनियाक तो था नहीं, एनियाक क्या था, फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल था, लेकिन यहाँ पे प्रोग्रामेबल भी आ गया। तो जहां पर भी फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक प्रोग्रामेबल डिवाइस होगा वहां पर आपको जो आंसर करना है वो करना है कोलोसस। क्या करना है आपको आंसर, कोलोसस, ठीक है। एनियाक नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या टर्म आ चुका है हमारे पास, प्रोग्रामेबल आ चुका है, ठीक है। अब इसमें आप प्रोग्राम कर सकते हो चीजों को। So the answer is Colossus. ध्यान रखना, ये कुछ ऐसे ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे जहां पर आप कंफ्यूज होगे, राइट। तो इन चीजों पे देखना कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस पूछ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल पूछ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल प्रोग्रामेबल पूछ रहा है, राइट। क्योंकि उस ड्यूरेशन में क्या हो रहा था, रेवोल्यूशन आ रहा था, एवोल्यूशन चल रहा था, तो हर थोड़े वक्त में क्या हो रहा था, कुछ नई चीजें आ रही थी, कुछ नई चीजें बिल्ट हो रही थी, है ना। तो उसके लिए अलग अलग नाम आ रहा था। चलो भाई, एन इंटीग्रेटेड सर्किट इज, एक जो आईसी चिप आपके पास होता है, जो आईसी थर्ड जनरेशन के बारे में हमने पढ़ा कि एक जो इंटीग्रेटेड चिप है वो क्या है, आंसर दिस क्वेश्चन। जो इंटीग्रेटेड सर्किट है वो क्या है, फटाफट से सभी लोग आंसर करेंगे। ओके भाई, आ, जल्दी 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 फटाफट से सभी लोग आंसर करो, फटाफट से फटाफट से फटाफट से एवरीवन। देखो एनर्जी, एनर्जी तो दिखाना पड़ेगा भाई, एनर्जी आपको दिखाना पड़ेगा। और एनर्जी मुझे आपका कैसे दिखेगा, जब कमेंट जो है ना वो भागेगा, ठीक है। कमेंट आपका यहाँ पे भागना चाहिए कि मैं पढ़ ना पाऊं कमेंट। अभी क्या हो रहा है, स्टेबल है वहां पर, अभी मैं आराम से ऊपर से नीचे वहां पर पढ़ सकता हूँ कौन कौन कमेंट कर रहा है। तो आंसर आ रहा है हमारे पास प्रिंसी का D, fabricated on tiny silicon chip. देखो हिस्ट्री मैंने आपको बताया कि जो आईसी चिप है वो सेमीकंडक्टर तो मटेरियल से बना हुआ है, उसमें भी कौन सा जो आईसी जो ये है सिलिकॉन चिप है उसका बना होता है, है ना। तो fabricated on a tiny silicon chip, समझ आ गया, वेरी गुड। तो इस तरह से ना आपके क्वेश्चंस भी फ्रेम होते हैं, इसलिए मैं उसकी हिस्ट्री को बता रहा हूँ। और ये सारे क्वेश्चंस कहीं ना कहीं पूछे हुए हैं, कहीं ना कहीं उस तरह से बनाए गए हैं जिस तरह से आपको पढ़ना चाहिए, राइट, जिस तरह से आप एग्जाम में क्वालिफाई कर सकते हो, अच्छा मार्क्स ले आ सकते हो। Which was the first commercial computer पूछ रहा है यहाँ पर, ठीक है। पहला कॉमर्शियल कंप्यूटर कौन सा था, which was the first commercial. जब बात आती है कॉमर्शियल की, इसका मतलब हम बात किसकी कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर बिजनेस की, ठीक है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर बिजनेस की। जहां कॉमर्शियल आ गया मतलब हम बात कर रहे हैं बिजनेस की, और जब हम बात कर रहे हैं बिजनेस की, इसका मतलब हम बात कर रहे हैं कंज्यूमर की, कंज्यूमर्स कनेक्टिविटी की, ठीक है।
जब बात बिजनेस की आ रही है इसका मतलब बिजनेस कर, किससे करेंगे भाई? यूजर होगा ना उसका, उसका कोई कस्टमर होगा, कंज्यूमर होगा, उसी के साथ तो बिजनेस करेंगे, क्योंकि बिना जब कोई प्रोडक्ट खरीदने वाला नहीं होगा तो प्रोडक्ट बना के क्या करोगे, फिर तो लॉस है, राइट। तो जब बात आ रही है कॉमर्शियल की, इसका मतलब बिजनेस, और बिजनेस का मतलब कि एक्सपैंड करना है, उसको कनेक्शन बनाना है। तो फर्स्ट कॉमर्शियल कंप्यूटर कौन सा था? अब कॉमर्शियल की बात आ रही है, इसका मतलब भाई ऐसा नहीं कि वो एक कमरे में पड़ा हुआ कंप्यूटर है। अब आपको लेना है अपने पर्पस के लिए तो आप यूज कर सकते हो, मुझे लेना है अपने पर्पस के लिए तो मैं यूज कर सकता हूँ, ठीक है। तो एक कनेक्शन बन गया। तो क्या हो गया उसके लिए जो आंसर आएगा आपके पास, Ferranti mark one. Very good, सभी का आंसर बिल्कुल सही था, Ferranti mark one. Very nice, very nice, very nice, very nice. चलिए, यहां तक किसी को थोड़ा सा भी समझने में कोई भी परेशानी दिक्कत हो तो एक बार कमेंट करके बता देंगे। अगर किसी को कोई दिक्कत नहीं है, सब क्रिस्टल क्लियर है, मजा आ रहा है पढ़ने में, तो एक बार थम्स अप करके बता देंगे कि हाँ सर मजा आ गया, मजा आ गया, अब तो कंप्यूटर का बेड़ा पार है। अड्डा ने वो दे दिया कंप्यूटर के लिए जो अब कंप्यूटर से बाहर कुछ नहीं आ सकता भाई, इससे बाहर कुछ नहीं आ सकता, वो मजा आ रहा है। एक बार कमेंट करके सभी लोग बता देंगे। चलो, ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है, होमवर्क क्वेश्चन है, आपको करना है कमेंट बॉक्स में। यहां लाइव चैट में आप नहीं करेंगे इसका आंसर, आपको करना है कमेंट बॉक्स में आंसर। जैसे सेशन एंड हो जाएगा आपको इसका कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, कोई सा भी ऑप्शन, ऑप्शन नंबर दे देना या पूरा लिख देना, ठीक है। No doubt, no sir, okay, very good, very good. चलिए, तो इसका आंसर आपको कहाँ करना है, कमेंट बॉक्स में करना है। साथ ही साथ क्योंकि इस प्लेटफॉर्म पर आप लोगों के लिए ये मेरा पहला क्लास था, तो मुझे ये जानना बहुत जरूरी है कि आप लोगों को चीजें समझ में आई कि नहीं। बहुत सारे बच्चे रिकॉर्डेड फॉर्म में देखेंगे, अभी लाइव नहीं आ पाए थे, तो उन सभी के लिए भी मैं बता रहा हूं, अगर वो वीडियो में यहाँ तक पहुंच चुके हैं तो वो भी कमेंट बॉक्स में जाकर अपना वैल्यूएबल फीडबैक जरूर से देंगे कि आपको सेशन कैसा लगा, या आपको कुछ भी इंप्रूवमेंट चाहिए कि सर ये तो नहीं, इस तरह से पढ़ाइए, तो मैं उसको भी जरूर से देखूंगा। हाँ बिल्कुल, ईपीएफओ के लिए भी इंपॉर्टेंट ही है, क्योंकि हिस्ट्री जनरेशन से जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो चाहे ईपीएफओ में हो या आपके CLAT में हो या फिर कोई एसएससी में हो, बैंकिंग का कोई एग्जाम हो, यूपीपीसीएल हो, कोई सा भी एग्जाम हो, देखो क्वेश्चंस यही सारे बनते हैं। और मैं हिस्ट्री बता रहा हूं उसका, तो क्वेश्चन को मोल्ड करके ही आपसे पूछेगा, ठीक है, तो कोई इशू नहीं है। तो हर किसी को कमेंट बॉक्स में जाके जवाब देना है इसका, और ये भी बताना है कि आपको सेशन कैसा लगा, जैसा भी आपको लगा, अच्छा बुरा जैसा भी आपने फील किया, वो जरूर से मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, राइट। चलिए, तो आज का सेशन फिर हम लोग यहाँ पर ही समाप्त करेंगे। कल दोबारा से मिलेंगे इसी टाइम एक बजे। घड़ी में अलार्म लगा लेना, रिमाइंडर, जो लोग नए आए हो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सो दैट आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, और उसके लिए आपको नोटिफिकेशन बेल आइकन पे प्रेस करना पड़ेगा एंड अलाउ ऑल कर देना सो दैट आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहे। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन चलने वाला है सारे एग्जामिनेशन के लिए, राइट। चलिए भाई, तो आज का सेशन यहाँ पे समाप्त करते हैं। Till then everyone take care, good bye, जय हिंद।